नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Shastri स्वागत करता हूं आपका। अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं और बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आज हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। वृषभ लगन के अंदर शुक्र किस तरह का प्रभाव देता है, इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, दो लिखा है लगन में तो ये वृषभ लगन की kundali हुई। अब शुक्र बारह भाव में जरूर कहीं ना कहीं होंगे, तो किस तरह का इफेक्ट देंगे यही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जो लोग ज्योतिष सीखना चाहते हो, वृषभ लगन के हों, उनके लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, सबसे पहले आप किसी भी ग्रह को देखना चाहें कि किसी लगन में वो अच्छे फल दे रहा है या बुरे फल, तो आप देखिए कि वो उस लगन के अंदर कारक है या मारक है। क्योंकि शुक्र जो है वृषभ लगन के अंदर पूर्ण रूप से कारक होते हैं, क्योंकि वो लग्न से kundali के मालक है, तो सबसे शुभ ग्रह है, तो इसका मतलब निश्चित रूप से बहुत फायदा देंगे, अच्छे रिजल्ट देंगे। हालांकि अगर शुक्र भी छह आठ बारह में बैठ जाए या अपनी नीची स्थिति में बैठ जाए, नीची स्थिति में बैठे, निश्चित रूप से यही शुभ ग्रह भी अशुभ फल देने के लिए बाध्य हो जाएगा। पर ज्यादातर आपको उसके राजयोग फल रिजल्ट, राजयोग जैसे ही रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो लग्नेश में, लग्नेश अगर खुद ही लगन में आके बैठ जाए, पहले भाव से शुरू करते हैं, तो ये मालव्य नामक पंच महापुरुष राजयोग योग हो गया, मालव्य नामक पंच महापुरुष राजयोग बन गया। ऐसे में शुक्र सभी प्रकार के सुख देता है व्यक्ति को। मालव्य योग होता है ये इसी प्रकार का होता है। तो व्यक्ति की जो भी जिंदगी के अंदर इच्छा होती है वो पूर्ति होती है। अच्छे मकान, अच्छा वाहन, जिंदगी के अंदर सभी प्रकार के सुख व्यक्ति भोगता है। वैवाहिक सुख भी जातक को बहुत अच्छा, विवाह का सुख भी पूर्ण रूप से बहुत अच्छा। अब दूसरे भाव में अगर शुक्र है तो ये भी बहुत अच्छा, तो धनवान, धन बहुत अच्छी स्थिति से कमा लेता है, बहुत आराम से कमा लेता है, कुटुंब का पूर्ण रूप से सुख, जातक की आंखें बहुत सुंदर, चेहरा बहुत अट्रैक्टिव। दूसरे भाव में और लगन में शुक्र जातक को बहुत आकर्षक बना देता है, उसकी पर्सनैलिटी देखी जाती है, बहुत अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी होती है जातक की। दूसरे भाव में उसकी बातचीत का बहुत अच्छा तरीका होता है, उसकी वाणी बहुत अच्छी होती है, खाने पीने का बहुत अच्छा शौकीन होता है, नमकीन खाने का शौकीन होता है। साथ ही साथ जातक अपने कुटुंब से बहुत ज़्यादा लगाव करता है, कुटुंब का जातक को फायदा होता है। उसकी जो आरंभिक शिक्षा होती है, अर्ली एजुकेशन, वो बहुत अच्छी होती है। धनवान होता है जातक और अपनी मेहनत से सभी प्रकार के सुख भी जातक प्राप्त करता है। तीसरे भाव में लग्नेश अगर तीसरे भाव में बैठ जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हालांकि लग्नेश खुद तीसरे भाव में बैठ जाए तो पराक्रमी होते हैं, परिश्रमी होते हैं, और परिश्रम का मतलब यह है कि परिश्रम के बाद ही जातक को फायदा होता है। एक निश्चित अवधि के बाद जितनी मेहनत करता है, जितना एफर्ट करता है अपने भाग्य के लिए, उतना ही भाग्य उसका एक अवधि के बाद उसका साथ देता है। तो यहाँ पर भी शुक्र कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे ही रिजल्ट देंगे। बस ये है कि एक अवधि के बाद जातक को रिजल्ट मिलेंगे, मेहनत के बाद रिजल्ट मिलेंगे। छोटे भाई बहनों का बहुत पूर्ण रूप से सुख मिलता है, उनके साथ लगाव रहता है। चतुर्थ भाव में लग्नेश अगर खुद ही बैठ गए सुख भाव में सिंह राशि के अंदर तो बहुत अच्छी बात है। ये शुक्र का संबंध सुखों से है और चतुर्थ भाव भी सुख से है, तो मकान वाहन बनाने का सुख बनता है। किसी भी चीजों को बनाने का सुख की दशा दशा में पूर्ण रूप से सुख मिलेगा, चाहे वो मकान हो या वाहन हो या किसी भी प्रकार का जो आप काम करना चाहते हो, या फिर आपका फैक्ट्री लगाना चाहते हो, या कोई भी जो आप काम करना चाहते हो, शुक्र की दशा अंदर, शुक्र, शुक्र की दशा अंतर्दशा में वो सुख आपको प्राप्त होता है। और शुक्र की दशा में एक निश्चित अवधि के बाद सुख भी आपको सारे प्राप्त होते हैं। रोजगार व्यवसाय की दृष्टि से भी बहुत अच्छा। शुक्र अगर देखो पंचम भाव में बैठ गया तो यहाँ पे खराब फल देगा, तो व्यक्ति का मानसिक शारीरिक संतुलन अच्छा नहीं होता, मानसिक संतुलन अच्छा नहीं होता, मानसिक पीड़ा होती है, शारीरिक रूप से भी दिक्कत आती है जातक को, इंटरनल डिसीज हो जाती है जातक को, संतान की दृष्टि से बहुत अच्छा नहीं, पढ़ाई में दिक्कत आती है, संतान को लेकर हमेशा डिस्टर्ब रहता है, सुखों में दिक्कत रहती है, वैवाहिक जीवन में दिक्कत रहती है, है ना, और चीजों में रुकावटें जातक की देखी गई है। छठे भाव में अगर शुक्र है तो निश्चित रूप से यहाँ पे गुप्त शत्रु बने रहेंगे, स्त्री पक्ष से दिक्कत रहती है जातक को, संतान पक्ष से भी दिक्कत रहती है, साथ ही साथ जो है वैवाहिक जीवन में भी दिक्कत बनी रहती है, साथ ही साथ जो है kundali के अंदर किसी भी प्रकार का सुख भोगने में जातक को दिक्कत आएगा, मकान वाहन बनाने में जातक को दिक्कत आती है, पेट संबंधित जातक को दिक्कत आती है, गुप्त शत्रु हिडन एनिमी जातक के बन जाते हैं, और वह बहुत खर्चा होता है, स्त्री पक्ष पे ज्यादा खर्चा होता है जातक का। सप्तम भाव में अगर है शुक्र यहाँ पे लग्न हो गए सप्तम भाव में, तो अपनी मर्जी से शादी का योग बनता है, और साथ ही साथ जातक की जो पत्नी होती है वो देखने में बहुत अच्छी होती है, सुंदर होती है, क्योंकि शुक्र सौंदर्य का कारक है। सप्तम भाव वैवाहिक जीवन का होता है, और यहाँ पे वैवाहिक जीवन के बाद जातक को सभी प्रकार के सुख मिलते हैं। वैवाहिक जीवन की दृष्टि से बहुत अच्छा, खुद उसकी पत्नी संस्कारी भाग्यशाली, वैवाहिक जीवन के बाद पूर्ण रूप से जातक को सभी प्रकार के सुख मिलते हैं। वैवाहिक दृष्टि से भी जातक बहुत अच्छा रहता है। अष्टम भाव में अगर शुक्र बैठ गए तो निश्चित रूप से यहाँ पर रुकावटें पैदा करेंगे। तो किस चीज़ की? तो सुखों में रुकावटें करेंगे, स्वास्थ्य में दिक्कत देंगे, किसी प्रकार को भोगने में दिक्कत करेंगे, इंटरनल डिसीज कर देंगे, साथ ही साथ जो है मानसिक शारीरिक पीड़ा देंगे, कामों में रुकावटें पैदा कर देंगे, इस तरह की चीज़ें हैं। वह बहुत ज़्यादा लगा रहेगा जातक का। दसम भाव में निश्चित रूप से एक राजयोग की तरह रिजल्ट देंगे, भाग्य का पूर्ण रूप से सुख मिलेगा, पैतृक संपत्ति का सुख मिलेगा, मकान का सुख मिलेगा, वाहन का सुख मिलेगा, भाग्य पूर्ण रूप से साथ देगा, गुरुजनों का आशीर्वाद रहेगा, पिता का आशीर्वाद रहेगा, और आ, अपनी मेहनत से जातक जिस क्षेत्र में हाथ डालेगा उसमें उसको फायदा मिलेगा। भाग्य की और सुखों की और दृष्टि से बहुत अच्छा। दसम भाव में भी अगर शुक्र अपने मित्र राशि में बैठता है, कुंभ राशि में, तो यहाँ पे भी बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो किस दृष्टि से? तो व्यक्ति समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, गुणवान, संस्कारी और साथ ही साथ कीर्तिवान, देखने में सुंदर, और साथ ही साथ जातक kundali के अंदर देखा जाता है प्रोग्रेसिव और मेहनती, और मेहनत के बाद सभी प्रकार का सुख भोगने वाला, अपनी मेहनत से अपने सभी प्रकार का अपने रोजगार में, अपने व्यापार में, अपनी नौकरी में वृद्धि प्राप्त करता है और उसके बाद सभी प्रकार का सुख भोगता है। जातक देखा जाता है यहाँ पे अपने जो एक रोजगार अगर क्षेत्र बात करें व्यापार में तो बहुत स्टेब्लिश कर लेता है उसे।
ग्यारहवें भाव में भी बहुत अच्छा फायदा मिलेगा, तो क्योंकि मीन राशि में गुरु शुक्र उच्च के हो गए तो लग्नेश लाभ भाव में और उच्च के, तो निश्चित रूप से बहुत अच्छा तो लाभ मिलेगा व्यक्ति को। सम, समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की दृष्टि से अच्छा, भाग्य की दृष्टि से अच्छा, रोजगार की दृष्टि से अच्छा, सुख की दृष्टि से अच्छा, धन की दृष्टि से अच्छा, संतान की दृष्टि से अच्छा। तो यहाँ पे भी शुक्र बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे जातक को, बहुत फायदा मिलता है सभी प्रकार के, निश्चित रूप से देखो कि सुख भोगता है। बारहवें भाव में शुक्र देखो लग्नेश होकर बारहवें भाव में हो गया तो बारहवें भाव में इतना खराब शुक्र को नहीं माना जाता, बट विवाह में थोड़ी सी दिक्कत पैदा करता है और खर्च बहुत होता है जातक का, व्यय बहुत बना रहता है, किसी ना किसी चीज पे व्यय बना रहेगा, खर्चा बना रहेगा, स्त्री पक्ष पे बहुत ज्यादा खर्चा खर्च होगा। अगर मंगल यहाँ पे बैठ जाए, मंगल की दृष्टि बन जाए तो देखा जाता है थोड़ा सा अपोजिट सेक्स के प्रति भी जातक को देखा जाता है कि अपना टाइम वेस्ट करते हुए उस चीज़ पे भी, तो ये भी चीज़ें देखी जाती हैं। हालांकि इस विषय में ज़्यादा बात नहीं करना चाहते, बट यहाँ का शुक्र बैठा और मंगल के साथ युति बना दे, या फिर सूर्य यहाँ पे बैठ जाए या राहु यहाँ पे शुक्र को दृष्टि बना दे, तो थोड़ा सा देखा कामुक प्रवृत्ति का जातक होता है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।